अयुद्ध्या रेलवे स्टेशन का नाम बदल कर अब अयुद्ध्या धाम स्टेशन हो गया है दरसल काफी दिनों से अयुद्ध्या के संतों की मांग थी कि अयुद्ध्या जंक्षन को अयुद्ध्या धाम जंक्षन के रूप में जाना जा है इसके लिए ऐध्या के सांसद लल्लू सिंग ने भी रेल मंत्राले को पत्र लिखा था अब सीयम योगी आदित्तेनाद की निर्देश के बाद प्रधान मंतरी नरिंद्र मोदी के आगमन से पहले स्टेशन का नाम बदल दिया गया है आयोध्या के पूज सादू संत और आयोध्या के सभी राम भक्त बहुत दिनों से चाहते थे कि आयोध्या रेल्वे स्टेशन का नाम आयोध्या धाम के नाम पर हो प्रधान मंतरी नरेंद्रमोदी 30 दिसंबर को भगवान श्री राम के मंदिर के तरजिपा बने अयुद्याधाम जंक्षन रेल्विस्टीशन का उद्खाटन करेंगे साथ ही वहाँ से बंदे भारत और अमरित भारत ट्रेन को हरी जंडी भी दिखाएंगे इसके लाबा प्रधान मंतरी रेल्विस्टीशन में कुछ स्कूली बच्चों से समबाद भी करेंगे आपको पताते चले कि अयुद्याधाम जंक्षन रेल्विस्टीशन भगवान शीराम के मंदिर के तर्जप पर पिंक सेंड स्टोन से बनाया गया है अयुद्याधाम जंक्षन को देश के विविन राज्यों से जोड़ने के लिए कई सारी ट्रेने भी चलाई जा रही है जो राजस्तान के बंसी पहाड़पूर के पत्र हैं वो भगवान सी राम के मंदिर में भी लगाए गए हैं भगवान सी राम के मंदिर के जो दर्शन हैं वो आपको रेल्वे स्टेशन से ही होने सुरू हो जाएंगे आप राम लला के मंदिर का आहसास यहां करेंगे फिर अपने आराध्य का दर्शन करने राम जन भूमी जाएंगे कैमरा सही होगी पवन सर्मा के साथ मनमीद गुपता भारत एक्सप्रेस आयोध्या